सीधी के नए कलेक्टर अभिशेक सिंग ने अपनी ज्वाइनिंग के मात्र 17 दिनों में 36 शिक्षकों को निलंबित कर यहम संदेशती दिया कि अब उनके होते हुए कोई भी शिक्षकला परवाई नहीं कर पाएगा जी हाँ सिंह दौरा 23 दिसंबर 2018 को कलेक्टर सीधी का पदबार गरहन किया गया था वे लगातार इसकुलों का खस्मिक निरिक्षण कर रहे हैं और उनने जब भी कोई शिक्षक गेर हाजर मिलते हैं उनके निलंबन के आदेश जारी कर देते हैं अभी तक कुल 36 शिक्षक नदारत मिले थे जिनके निलंबन के आदेश जारी कर दिये गए उन्होंने 18 इसकुलों का निरिक्षण किया था मंगलवार को और शिक्षकों के नहीं मिलने पर 16 शिक्षक एक प्रभारी प्राचार तथा 11 अधिक शक को निलंबत कर दिया उलेखनी है कि कलेक्टर ने 10 से 15 मिट तक शिक्षकों के आने का इंतजार किया और इसके बाद भी जब शिक्षक समय पर नहीं आये तो कलेक्टर ने कारवाई कर दी कलेक्टर ने बच्चों के साथ या आसपास के लोगों से भी पूछताच की जो नहीं बताये कि शिक्षक कभी भी समय पर नहीं आते हैं नमस्कार दोस्तो अगर आपने अभी तक हमें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साइड में बैल आइकन को जरूर दबाएं जिससे घमासान से जोड़ी हर ताजा अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे